नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। Ladakh के तुर्तुक सेक्टर में शुक्रवार को हुए वाहन हादसे में मारे गए सैनिकों के मामले में बड़ी कार्रवाई की गई है। आपको बता दूं, एक बस हादसा हुआ है जिसमें सेना के सात जवान मारे गए हैं। अब श्योक नदी में बस गिरने के मामले में ड्राइवर के खिलाफ जो है केस दर्ज किया गया है। घायल जवानों का हेल्थ अपडेट भी जारी किया गया है। आपको बता दूं, तकरीबन 18 लोग घायल हुए हैं और सात जवान जो है मारे गए हैं इस हादसे के अंदर। और भारतीय सेना की पश्चिम कमान ने शनिवार को कहा कि Ladakh के तुर्तुक सेक्टर में शुक्रवार को एक बस सड़क से फिसल कर जो है श्योक नदी में गिर गई और बस के गिरने से घायल हुए 19 सैनिकों की जो हालत है वो स्थिर है। हादसे में आपको बता दूं, सात जवानों की जो है मौत हो गई थी। अब सात जवान जो है हादसे में मारे गए हैं और इसका जो ड्राइवर है उसके ऊपर जो है आरोप है कि ड्राइवर ने नदी के अंदर बस को गिराया और खुद बस गिरने से पहले ही कूद गया बस से। अब पश्चिमी कमान ने बताया कि परतारपुर के पास एक बस दुर्घटना में घायल पश्चिमी कमान के 19 सैनिकों को एयरलिफ्ट किया गया था और चंडीगढ़ के ग्रीन कॉरिडोर से इलाज के लिए कमांड को अस्पताल ले जाया जा रहा था। अब तत्काल सर्जिकल प्रतिक्रियाएं की गई। अब सभी जो है अभी जो उनकी स्थिति है वो वर्तमान में स्थिर बताई जा रही है, ठीक हालत में बताए जा रहे हैं 19 जवान। अब ये हादसा कैसे हुआ इस पर भी चर्चा करेंगे। देखिए, ये जो हादसा है हाँ, थोई से करीब 25 किलोमीटर दूर सुबह 9 बजे हुआ। अब आपको बताते हैं ये हादसा कैसे हुआ। हादसा थोई से करीब 25 किलोमीटर दूर सुबह 9 बजे हुआ था और 26 सैनिक निजी तौर पर किराए के वाहन में परतापुर में ट्रांजिट कैंप से जा रहे थे। अब वहां एक भारतीय सेना ब्रिगेड का मुख्यालय है, जिस दौरान ये जो सैनिक बताए जा रहे हैं 26, वो वहां जा रहे थे। अब सभी सैनिक को उस क्षेत्र में एक अग्रिम स्थान पर ले जाया जा रहा था, जिसे सेना सब सेक्टर हनीफ कहती है। एक अधिकारी ने बताया कि वाहन सड़क से फिसल गया और श्योक नदी में लगभग 50-60 फीट की गहराई तक गिर गया। अब जिसके बाद सभी लोग घायल हो गए। अब आपको बता दूं, जो सैनिक वहां पर मिले हैं, सैनिकों को शुरू में परतापुर के 403 फील्ड अस्पताल में ले जाया गया था और बाद में देश में सेना की बेहतरीन चिकित्सा सुविधाओं में से एक पश्चिमी कमान अस्पताल में इलाज के लिए उन्हें चंडीगढ़ ले जाया गया है। पहले जो अस्पताल पास लगा, पहले वहां पर उन्हें ले जाया गया इलाज के लिए। अभी उन्हें चंडीगढ़ के जो पश्चिमी कमान अस्पताल आता है, जो कि सैनिकों के लिए ही बनाया गया है, उनकी बेहतर सेवा के लिए वहां पर ले जाया गया है। ड्राइवर की लापरवाही की वजह से ये पूरा हादसा जो है बताया जा रहा है। ड्राइवर की वजह से पूरे हादसे को अंजाम दिया गया है, क्योंकि ये लापरवाही का मामला है जो सामने आ रहा है। अब नुब्रा के station house officer inspector स्टेनजिन दोरजे ने इस पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि प्रथम दृष्टया यह ड्राइवर की लापरवाही का मामला प्रतीत होता है, मतलब एक ही नज़र में पता लग रहा है कि ड्राइवर की लापरवाही थी। चांगमार के चालक Ahmed Shah ने बस से नियंत्रण खो दिया और ये लगभग 80 से 90 फीट गहरी खाई में लुढ़क गई। बस 80 से 90 फीट गहरी थी। Bus ड्राइवर ने लापरवाही की और बस उसमें गिर गई। इसके बाद आपको बता दूं, स्थानीय लोगों ने और सैनिकों ने, जो सेना के लोग हैं वहां पर बचाव अभियान जो है शुरू किया गया उनके द्वारा, और सेना के अधिकारी ने जानकारी दी कि ड्राइवर Ahmed Shah के खिलाफ आईपीसी की धारा दो सौ नवासी के तहत, यानी कि तेज वाहन चलाना और लापरवाही से गाड़ी चलाना के तहत तीन सौ सैंतीस यानी कि मानव जीवन को खतरे में डालने वाली जो क्लियर चोट पहुंचाना, और 304 ए यानी कि लापरवाही से मौत का कारण, उसके तहत मामले दर्ज किए गए हैं। अब केस नुब्रा थाने में दर्ज कराया गया है। सेना के एक अधिकारी ने कहा कि ये घटना इसका सबूत है कि किस तरह सैनिक सुदूर इलाकों में अपनी ड्यूटी करने के लिए अपनी जान की बाजी लगा देते हैं। तो जिस तरीके से इस एरिया को सुदूर इलाका बताया गया और जितने भी हमारे देश के जवान हैं वो अपनी जान की बाजी लगाकर इस तरीके के इलाकों में जाते हैं और उन्हें पता होता है कि वापस आने की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन फिर भी अपनी जान पर खेलकर ऐसे इलाकों में हमारे देश के जवान जाते हैं। उस बस के ड्राइवर के खिलाफ सेना ने नुब्रा थाने में केस दर्ज करवा दिया है। अब ड्राइवर का नाम Ahmed Shah है, जो कि स्थानीय ही है। Ahmed Shah नाम का ड्राइवर है, वहीं का रहने वाला है। वह लेह जिले के नुब्रा थाना क्षेत्र के चगंबर का रहने वाला है। हादसे से एन पहले ही, मतलब उससे ठीक पहले ही उसने बस से कुछ कर अपनी जान बचा ली थी, यानी कि उसने बस जब चला रहा था तो वो कूद गया पहले ही और बस जो है नदी में जा गिरी। हादसे के दिन हालांकि पुलिस ने भी केस दर्ज किया था, लेकिन अब सेना की FIR के आधार पर बस के ड्राइवर के खिलाफ कई धाराओं के तहत जो है मुकदमे लगाए गए हैं, धाराएं लगाई गई हैं उस पर, और उसकी जो तलाश है वो जारी है क्योंकि वो फरार हो गया है। बस से कूदने के बाद, इतने सारे हमारे सैनिकों की जान लेने के बाद, जानकारी के मुताबिक दुर्घटनाग्रस्त बस नंबर जेके दस छः हजार दो सौ पैंतालीस निजी बस थी, लेकिन वह सेना के साथ लगी हुई थी। उस बस को स्थानीय ड्राइवर Ahmed Shah ही चला रहा था। हादसे के दिन वह स्पष्ट नहीं हो रहा था कि ड्राइवर भी हादसे का शिकार हुआ या फिर बचकर भाग निकला। बताया यही जा रहा है कि वो बचकर भाग निकला है। अब काफी तलाशी के बाद भी दुर्घटना स्थल पर उसका कुछ पता नहीं चला है। अब बाद में पता चला कि बस बेकाबू होते ही वह कूद कर अपनी जान बचाकर भाग गया। जैसे ही बस बेकाबू हुई, ड्राइवर बस से कूदा और बस को नदी में जाने दिया और वो खुद कूद कर भाग गया। इसलिए अब उस पर जो है ये जितनी भी धाराएं लगी है उस पर केस दर्ज कराए जा रहे हैं। थोइस से करीब 25 किलोमीटर दूर ये हादसा हुआ था और इसमें 7 जवानों की मौके पर ही जान चली गई।
बड़ा एक मामला देखिए, हमारे देश के जवान हमारे लिए तैनात रहते हैं बॉर्डर्स पर और एक ऐसे हादसे में उनकी जान चली जाती है जहां पर ड्राइवर की लापरवाही हो रही हो और 19 गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। सभी घायल जवानों को पहले परतापुर के 403 फील्ड अस्पताल पहुंचाया गया था, जो कि पास पड़ा उन्हें। फिर उसके बाद प्राथमिक उपचार देने के बाद सभी को भारतीय वायुसेना के विशेष विमान से चंडीगढ़ भेज दिया गया। भारतीय विमान सेना का विशेष एक विमान लाया गया उनके लिए, फिर उन्हें चंडीगढ़ भेज देगा इलाज के लिए। वहां पंचकुला स्थित सैन्य अस्पताल में सभी का इलाज चल रहा है। हादसे पर प्रधानमंत्री narendra modi ने भी शोक जताया है। आपको बता दूं, ये जो पूरा हादसा सामने निकल कर आ रहा है, ये पूरा हादसा एक लापरवाही का सबूत देता है। और जो ड्राइवर अहमद शाह, जिसका नाम बताया जा रहा है, वो ड्राइवर बस बेकाबू होते ही बस से कूदा और कूद कर भाग गया। उसके भागने की क्या वजह हो सकती है? देखिए, जिस तरीके से हमारे 26 जवान उस बस में तैनात थे और ये एक ऐसा सुदूर इलाका जहां पर जान की बाजी लगाकर जो है हमारे देश के सैनिक जाते हैं। अब उन लोगों को पता है कि दिन रात कभी भी जहां भी वो जाएंगे जान की बाजी लगाकर जाएंगे, नहीं पता कब आएंगे या कब नहीं आएंगे। लेकिन एक बड़ा हादसा एक ड्राइवर की वजह से होता है और वो ड्राइवर अभी भी लापता है, तो उसको ढूंढने की पूरी पूरी जो प्रतिक्रिया होती है, जो पूरा काम है वो चल रहा है। उसको ढूंढ निकालने के लिए पुलिस बल लगा हुआ है, क्योंकि उसकी लापरवाही से हमारे देश के सात स्वतंत्रता सेनानी, जो हमारे देश के सैनिक है, जो बॉर्डर्स पर हमारी रक्षा के लिए तैनात रहते हैं, उन्होंने अपनी जान गंवा दी है। 19 घायल हैं, अभी भी उन्हें चंडीगढ़ के सैनिक अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। उनके परिवारों पर क्या बीत रही होगी, ये भी एक सोचने वाली बात है। अब सरकार की तरफ से उन्हें कितना मुआवजा, क्या-क्या दिया जाएगा, इस पर भी देखिए चर्चा होगी। प्रधानमंत्री narendra modi ने भी प्रतिक्रिया दी है और शोक जताया है इस पूरे मामले पर। अलग-अलग तरीके से प्रतिक्रियाएं आ रही है। अब ये भी एक जांच का विषय है, क्या कहीं ये हादसा किसी के कहने पर तो नहीं कराया गया? क्या ये ड्राइवर किसी ऐसे संगठन से तो नहीं मिला था जिसको पहले से ही पता था कि इस इलाके में बस को ले जाया जाएगा और वहां से अगर नियंत्रण खो देती है बस तो वो कूद जाएगा और फिर जो बस में हमारे सेना के जवान बैठे हुए थे 26, उनके साथ जो है बस को नदी में बहा दिया जाएगा और इस तरीके से सैनिक अपनी जान गंवा देंगे। क्या ये सोची समझी साजिश तो नहीं थी? तमाम सवाल उठ रहे हैं इस पर। देखिए, सोशल मीडिया पर भी काफ़ी ज़्यादा ये जो पूरा मुद्दा है वो वायरल हो रहा है। हर कोई हमारे शहीद जवानों के लिए श्रद्धांजलि दे रहा है, उनकी चर्चा हो रही है। उन 19 जो घायल जवान हैं उनके लिए भी बातचीत हो रही है, उनको जल्दी से जल्दी ठीक होने के लिए उनके लिए दुआ की जा रही है। उस ड्राइवर के मिलने की हर कोई उम्मीद कर रहा है और जल्द से जल्द उसको सज़ा दिलाने की भी हर कोई मांग कर रहा है कि वो ड्राइवर जल्द से जल्द मिल जाए और पता लगाया जाए कि ये हादसा क्यों हुआ, क्या सच में लापरवाही थी या फिर एक सोची समझी साजिश। हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा पूरे मामले पर आपका क्या कहना है। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।